दोस्तों आपका हर्दिक शुरागत है हमारे अपने चैनल स्टूडेंट डॉलाइब में दोस्तों आज के डिक्क में रीख वर की जानकारी लेके आया हूं जिसमें की आररवी एंटिपीसी जी हां दोस्तों आपने सही सुना आररवी एंटिपीसी की जो है ओफिसील अब गैजम करें तो चलिए दोस्तों गरने से पहले बताना चाहूंगा अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकन जरूर दबा ले ताकि आपको सारी नोटिफिकेशन की जानकरी हमारे इस चैनल के माधियम से मिलती हैं वीडियो पास्तों के साथ सेर करें चले दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं जमय दोस्तों जैसे देए कि मैंने यहां नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है जिसमें कि आपको दिया गया है ऑफिकेशन यह पूरी जान करें यह जो इसमें दिया गया है जो दिया गया है इसमें इधिक से पहले यहां फर्स्ट नंबर पे दिया गया है दस फेज फर्स इस धे एक तीन पांच छे साथ आठ एक्जाम चलेंगी जिसमें की टोटल च्छे लाख कंडिडेट्स को एक्जाम होना रखा गया है ठीक है उसके बाद की बाते हम करते हैं तो नेक्स ट्रेप में दिया गया है कि दक फोर दा कंडिडेट हुआर सेड्यूल दा एभग डेट्स दा लिंक व्यूंग दा एक्जाम सीटी एंड डेट्स डाउनलोडिंग फ्री ट्रेवलिंग ऑथरिटीज फोर सेस्ट कंडिडेट्स विल विमेड अव है डेट किस डेट को पर हैं इस सारी जानकरिया आप चेक कर पाएंगे और सी एश्टी के लिए जो आर्रवी की वेबसाइट पर ट्रेवलिंग ऑथरिटी है जो कि उनका टिकेट बंदा है वह भी आप यहां से डाउनलोड कर पाएंगे आज ही के रात 22 मार्क रात्री 9 बज और ऑफदेग्जाम डेट मैंसंड इन एकजाम सीटी एंड एंडिट इंटमेशन बलेंग इनकी एकजाम जिस दिन होंगे उसके ठीक चार दिन पहले से आपके जो है झाश्ट काम डाउनलोड होने इस्टार्थ हो जाएंगे तो चार दिन पहले वेट करेंगे ठीक है उसके कि आपके नमबर पर जो भी जिनका भी एक्जाम हो रहा है सिस्थ फेज में उनके मोबाइल नमबर पर और इमेल पर जो है नोटिफिकेशन सेंड कर दिया गया है जो कि रजिस्टर एक्जाम फॉर्म भरते हुए आपने दिया हुआ था ठीक है उसके बाद फिर्ट पर दिया अगर किसी का नहीं हो पाता है जैसे की कैंसिले वी हुड़ी कोबिद नाइंटीन की वज़े से अगर चांप किया जाएगा जो कि हो सकते हैं इसकी कोई कोई कंफर्मेशन अभी तक नहीं दी गए लेकिन अफिसल अबडेट कंटिनुशली चेक करते हैं ताकि आपको यह जानकरी मिलती रहे कि आपकी एक्जाम नेक्स्ट फेज में कब होगी यह पूरी जानकरी आपको ऑफिसल वेबसाइट के माध्यम से ही दी जाएगी ठीक है नेक्स वीडियो के साथ नई जानकरी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद जैहें